और फक्र है मुझे, हर बार मैं उसका पिता बनना चाहूँगा। हर बार।
नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ वर्षा राय और ABPLIVE में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे बड़े मंच में जब एक माता-पिता जाते हैं तो अपने बेटे के साथ बिग बॉस की ट्रॉफी लेकर निकलते हैं। वो उसे जिताता है उनका हौसला, उनकी हिम्मत। और आज हमारे एबीपी न्यूज़ में elvish yadav के माता-पिता वही हिम्मत और हौसला अपने बेटे को देने आए हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। मुझे पता है कि आज ये सबसे हार्ड इंटरव्यू मेरे लिए भी होने वाला है और, अ, मैं जिनसे बात कर रही हूँ उनके लिए आप देख सकते हैं कि अभी भी मुझे गूजबम्स है, क्योंकि मैं समझ सकती हूँ जो दर्द जिससे आप दोनों गुजर रहे हैं। साफ साफ बताइए, आप क्या कहना चाहते हैं, क्या मैसेज देना चाहते हैं?
किसको जी?
दर्शकों को elvish yadav के लिए क्या कहना चाहते हैं?
आपका भाई, आपका बेटा <clears throat> बिल्कुल निर्दोष है और आपको सर झुकाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो ना उसने ऐसा काम किया है और ना ही कभी करेगा। बिल्कुल उसको फंसाया गया है। किसने फंसाया है हम भी जानना चाहते हैं कि क्या हुआ है ऐसा, क्योंकि हम तो चार महीने से आराम से बैठा है हमारा बच्चा कि पापा जी मैंने कुछ किया ही नहीं है। वो तो इसलिए वो रहा नहीं तो शायद बहुत से तरीके थे अग्रिम जमानत वगैरह के। उस दिन हम तो उसको अंकित बयान अंकित कराने के लिए गए थे, मैं खुद गया उसको लेके। हमें तो पता नहीं था पुलिस ने क्या किया क्या करना है उन्होंने, वो तो पुलिस वाले जाने। अब वो यही है जी, मेरा बेटा बिल्कुल बेकसूर है, आप निश्चिंत रहे। जितने भी मैंने अंदर भी कहा है कि हज़ार से हज़ार लाखों परसेंट जितने भी परसेंट है दुनिया में, इस केस से कोई लेना देना नहीं है उसका। जहर बेचने से, कोबरा का जहर, rave party, कुछ नहीं लेना देना। जो एक क्लिप दिखाई जा रही है वो उसने बताया, शायद आपसे पहले भी बातें हो चुकी है, वो राहुल फाजीपुरिया की है, वो बहुत पुरानी है, वहाँ से निकाली गई है। और उसके बाद धीरे धीरे मेरे बेटे को पता नहीं कौन क्या चाहता है, मुझे भी पता लग जाए कि वो क्या चाहता है, मैं भी उसकी शक्ल देख लूँ एक बार। आप लोगों से है कि उसको भी उजागर करें कि किसने कराया धरा है ये।
जब, अ, एल्विश का rave party में नाम आया था कि इस तरह से तस्करी को लेकर नाम आया है, आपने उसे सवाल जवाब ज़रूर किए होंगे कि बेटा, अ, ऐसा कुछ हुआ है क्या? एल्विश ने किसी का उस वक्त नाम लिया कि मुझे फंसाया जा रहा है, ये लोग हैं, किसी का भी नाम लिया उस वक्त?
नहीं, किसी का नाम नहीं लिया। उसने कहा ये तो बेकार फालतू फंड, मैं तो मेरा दिमाग नहीं चलता इस इन चीज़ों में। उसने यही कहा, पापा जी आप कैसी बात कर रहे हो, ये तो मुझे नहीं पता क्या हो रहा है, कौन कर रहा है, और मैं अपने फ्री हूँ, अब इतना मेरे पास वो नहीं है कि मैं इन चीज़ों के लिए ध्यान दूँ, मैंने किया ही नहीं। वो तो एक बात पर आना, किया ही नहीं मैंने तो कुछ भी, तो मैं क्यों डरूँ, क्यों किसी के पास जाऊँ मैं कि मैंने कुछ किया ही नहीं है। तो हम भी ना यही हौसला हमारे अंदर था कि भाई ठीक है, हमारा बच्चा बिल्कुल कुछ करने वाला ही नहीं है, और आज हम उस दर्द को सह रहे हैं जो हमने किया ही नहीं, और मेरा बेटा भी।
मैम थोड़े से आगे आ जाइए आप, क्योंकि आप बहुत स्ट्रांगली आज खड़ी हैं अपने बेटे के लिए। क्या कहना चाहेंगी?
बस मैं यही कहना चाहूँगी कि मुझे अपने लड़के के ऊपर फ़ख्र है। ना उसने ना सिर नीचा किया, ना कभी करेगा, ना हमारा, ना उसके अपने चाहने वालों का। कि बस यही है कि नेगेटिविटी ना फैलाई जाए और जो बच्चों का प्यार है वो अपना बनाए रखे हमेशा। उनका भाई बिल्कुल निर्दोष है। ऐसे ये थोड़ी ना है कि कोई भी आके कुछ भी कह के चला जाएगा और वो ऐसे तो नहीं है जिया जाएगा, मतलब जिस हिसाब से ये चला रहे हैं। एक क्लिप उठाई है उन्होंने, उसको ऐसे तोड़ मरोड़ के, ऐसे तोड़ मरोड़ के कैसे पेश किया जा रहा है वो आप लोगों को भी पता है सारा।
आप बता रहे हैं कि आप लोगों ने भी तीन दिन से कुछ नहीं खाया है।
क्या करेगी
कि खाया जाता है ऐसे, जिसका लड़का जेल में <clears throat> जो सिर उठा के चल रहा था, हम भी सिर उठा के चल रहे थे। सिर उठाने गिराने वाला काम तो ऐसे उसने किया नहीं है, पर औरों ने बहुत कोशिश कर ली गिराने की। पर कोई बात नहीं, कर लेने दो, उनका करा उनके आगे आएगा। जिन्होंने भी ये साजिश रची है, जिसका भी कराया करा धराया है ये, सुख तो नहीं पाएंगे वे कभी भी, देख लेना।
बच्चा बीमार पड़ता है, जैसे मैं भी मम्मी पापा से दूर रहती हूँ, बीमार पड़ती हूँ तो मम्मी कहती है नज़र उतरवा ले, उतरवा लो अपनी। आपको लगता है कि नज़र लगी है?
नज़र ये लगा लो, जो जिस हिसाब से उसका नाम था, जो पीछे खींचने वाले हैं, ये नज़र ही लगाई गई है कि इसको किसी तरह नीचे खींचो, इसका नाम नहीं होना चाहिए बस। अरे तुम अपना नाम नहीं बना सकते हो तो दूसरों का तो नाम नीचे मत करो कम से कम। वो तो अपनी मेहनत से आगे चल रहा है, उसको जीने दो और उसको आगे अपना काम कर रहा है, मेहनत कर रहा है ना वो, तुम भी अपनी मेहनत कर लो।
आखिरी मुलाकात के बारे में जानना चाहते हैं, क्योंकि दर्शकों ने भी, मैं खुद गई थी क्रिएटर्स यूनाइटेड 2.0 में, उन्हें जब अवार्ड मिला था तो हम वहाँ पे मौजूद थे और हम तालियां बजा रहे थे। आपसे कब मुलाकात हुई है जब वो मुंबई से वापस आए?
मैं तो परसों ही साथ था उसके। आती रात को उसने फ़ोन आया साढ़े दस ग्यारह बजे कि मेरे को पापा जी ये मिला है, वीडियो कॉल मैं सो चुका था, क्योंकि हर चीज़ शेयर करता है मेरे से, तो हम फ्रेंड की तरह रहते हैं, चाहे मिले ना हम पंद्रह पंद्रह दिन, लेकिन हर चीज़ बताता है, बड़ा खुश होकर। अच्छा, चाहे दो मिनट के लिए बात करें, लेकिन डेली बात हो जाती है। मिलना तो देखो उसका काम ही ऐसा है। तो
बिग बॉस के बाद ज़्यादातर बाहर ही रहा है। हाँ। हम्म।
अपने काम देखो, काम तो बहुत है, उस सिलसिले में जाना आना तो लगा ही रहता है। वो एक इन चीज़ों से दूर दराज बच्चा है, छोटी मोटी बातें हो जाती है, लेकिन ये चीज़ें कि इस तरह के कामों में नेवर, कभी नहीं होगा, कभी ना हुआ ना होगा। और इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि जो भी उसके चाहने वाले हैं, ना चाहने वाले हैं, क्योंकि ना चाहने वाले भी हैं तभी तो एक हुआ है, वो कहीं ना कहीं सोचे कि ये काम तो किया तो नहीं है, लेकिन फिर भी उसको झेलना पड़ रहा है, हमें झेलना पड़ रहा है।
जेल के जब अंदर वो गए, आ, क्या बोल के गए आपको, क्या बोला कि मैं आ जाऊंगा जल्दी, क्या क्या आखिरी सेंटेंस वो आपको बोल के गए जेल जाने से पहले?
नहीं, वो तो जेल जाने में जब गए जब तो मुझे नहीं पता, मैं नहीं था साथ, क्योंकि वकील साथ था उनके, वो यहाँ से कह के ले गए थे कि भाई हम इसका बोलेंगे स्टेटमेंट और फिर आने देंगे। मेरे को जैसे जैसे अपडेट मिलता रहा, क्योंकि हमने लोकेशन भेजी थी कि यहाँ बैठे हम, पुलिस वालों ने कुछ भी दिखाया हो।
ये थोड़ी ना पता था कि वो जेल लेके जा रहे हैं, वो तो अभी स्टेटमेंट मतलब कि
उसके बाद मैं कल मिल के आया हूँ जी। हाँ जी, कहा है कि पापा जी बेल वगैरह का देखो, अब जो यहाँ तक पहुँच गए तो अब तो बेल ही होगी।
क्या हालचाल है?
मैं को देख रहे हैं बेटा, न्यायपालिका का पूरा भरोसा हमें। फिर मैंने पूछा कि भाई ऐसा चल रहा है कि भाई तूने स्वीकारा है कुछ? बोले मेरे से तो बात ही नहीं हुई कुछ भी, मेरे को तो सीधा लेके हॉस्पिटल और फिर सीधा कोई एक वर्ड बोला ही नहीं उन्होंने तो कि भाई पुलिस वालों ने मेरे से मैं क्या बताऊँ, या बेटा कहीं कुछ लिखवा कुछ, बोले कुछ नहीं हुआ ऐसा। अब मीडिया से यही तो है कि ऐसे नेगेटिविटी ना फैलाए ना भाई, हम तो मीडिया वालों से मीडिया के क्वेश्चन करने आए हैं कि इतने चीज़ें रोकें। अपील ही है जी ये मीडिया वालों से कि क्योंकि मीडिया वालों को देख के कहीं ना कहीं प्रशासन भी काम करता होगा, थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ता होगा। जैसे एक चैनल तो कह रहा है हमने मुहिम चलाई है इसके खिलाफ, ये तो गुंडा है बदमाश है, हमने तो इसको पकड़वाने के लिए चलाई है। अरे भाई गुंडा बदमाश नहीं है मेरा बेटा, वो एक जिम्मेवार नागरिक है जी, उसको पता है कि देश के लिए क्या चीज़ें ठीक है और क्या नहीं है, और हमारी परवरिश में पला है जी वो, उस पर कोई दाग नहीं है।
जब न्यूज़ चैनल में इस तरह की खबरें आई, क्योंकि लगातार खबरें आ रही थी, आ, उन्होंने किसी को थप्पड़ मार दिया, फिर उसके बाद सुलह भी उन्होंने कर ली, बाकायदा जाके दोस्ती कर ली, भाईचारा ऑन टॉप हैशटैग के साथ उन्होंने भाईचारे, हाँ मान रही हूँ मैं दोस्ती, ये सब जब इस तरह की बातें आ रही थी कि वो ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, आप लोग को वीडियोस तो सोशल मीडिया पर दिखी जाती होंगी, क्योंकि आप उन्हें आ, मुझे लगता है माता पिता सबसे ज़्यादा अपने बच्चों को स्टॉक करते हैं, उनकी हर एक ए टू जेड अपडेट लेते रहते हैं, तो आपने कभी एल्विश को समझाया कि बेटा थोड़ा इस चकाचौंध से दूर हो जा?
एक वीडियो मैंने कहा भी है उससे कि यार इस तरह की चीज़ें छोटी मोटी थोड़ा बहुत गुस्सा है उसको कंट्रोल करो बेटा, ये आपस में दोस्त हो तुम एक ही लाइन के सारे हो, क्यों लड़ते हो? ये चीज़ें समझाते हैं हम समय समय पर। उस दिन भी हमने इन्होंने समझा के भेजा है बेटा जहाँ आप जा रहे हो अफसर आदमी मिलेंगे आईपीएस, सबको नमस्ते करना है। बोला हाँ मम्मी मुझे पता है नमस्ते करना है मुझे, और कहीं भी हाथ उत मिले सब कुछ हुआ है। तो इतना सभ्य है, मतलब ऐसा नहीं है कि वो एक टीचर का बेटा है जी वो, हमने दुनिया के बच्चों को पढ़ा दिया, अपने को नहीं पढ़ाऊंगा मैं। और फ़क्र है मुझे, हर बार मैं उसका पिता बनना चाहूँगा, हर बार।
अभी बहुत ही कठिन घड़ी है, सोशल मीडिया पर तरह तरह की बातें हो रही हैं, आप लोग को अपने आप दोनों को हिम्मत रखनी है, आसपास भी लोग बात कर रहे होंगे, आपके पास लोग आ रहे होंगे, आ, कोई आपको किसी तरह का सजेशन दे रहा है या बोल रहा है कि इस रास्ते में आप इस तरह से उसे छुड़वा सकते हैं, या कोई भी आपके मन में अभी क्या चल रहा है, क्या कर, करेंगे आगे?
हमारे गांव
हमें ना पता जी कैसे छूटेगा वो कैसे ना। प्रशासन से अपील है और मीडिया वालों से ये हेल्प कर सकते हैं, हम हमें नहीं पता जी, हम इन पचड़ों में कभी पढ़े नहीं वकीलों के में।
जैसा वकील कहता रहेगा वैसा करते रहेंगे जी, और क्या करें, क्योंकि हमारा एक पैदाइशी वो तो है नहीं, काम धंधा ना हमारे कोई वकील है, हमें क्या पता क्या धाराएँ लगाई है, क्या उनमें होता नहीं होता है, तो भाई बताई गई है कि ऐसा भी कुछ है। अब तो भगवान का और न्यायपालिका का है भरोसा, और अगर कुछ कर सकते हैं जो भी है आप लोग हेल्प है। तो अब तो यह है कि सेव माई चाइल्ड, प्रे करें भगवान से, उसकी लिए दुआएं करें कि उसको वहाँ पे रहने की शक्ति मिले, क्योंकि जो बच्चा आप समझ सकते हो उसको अंदर कर दिया गया है, चलो सुख नहीं पाएगा, वो ही वाली बात है, जिसने भी करवाया है पता है उसको अंदर से, चाहे वो लेडी है, जेंट्स है, कोई भी है, राजनेता है, पिता जो भी है, मुझे हमें नहीं पता कौन है उसके पीछे, सबके बच्चे हैं। खुशी थोड़ी देर के लिए हो सकती है कि साला गया अंदर, टिकाऊ नहीं होती, झूठ झूठ के पैर नहीं होंगे, नहीं सच आएगा सामने। न्यायपालिका है ना हमारी, सुप्रीम कोर्ट तक है, लड़ाई लड़ेंगे हम अपनी, देखेंगे जो भी होगा।
अच्छा, Elvish Yadav कहीं भी जाते थे, इवेंट्स में जाते थे, घूमने जाते थे, उनके पास दस पंद्रह दोस्त उनके खासम खास जो दोस्त थे, जैसे लवकेश कटारिया, राघव शर्मा, इनका नाम आपने ज़रूर सुना होगा, उनसे मिला भी होगा। क्या इस मुश्किल घड़ी में वो आपके साथ हैं, आपके घर आए हैं, आपकी आपसे
सब साथ है, सब साथ है,
सभी साथ है, सभी है, सभी के चेहरे उतरे हुए हैं कि हम उस चीज़ का फेस कर रहे हैं जो हमने किया ही नहीं। देखो जी, ऐसे बात अगर कुछ करके हो ना तो अंदर से ये रहता है कि यार मैंने किया है, मेरे बच्चे ने, मैंने। जब नहीं किया हो ना और जब फेस करना पड़े तो वो दर्द दर्द ही होता है, ऐसा ऐसा नहीं होता वो।
अपने एल्विश की वजह से ना सिर झुका और ना कभी झुकेगा। ये एक माँ बोल रही है, मेरी परवरिश बोल रही है, जैसे मैंने उसको पाला है, कभी सिर नहीं झुकेगा। बस ये है, ये थोड़ा सा वक्त की वो है कि वो दूसरों की वजह से हमने अपना वो हो रही है कि हमारी थोड़ी सी बदनामी हो रही है, लड़के की वजह से नहीं हो रही है। ये साजिश के तहत उसको फंसाया गया है कि क्या कर रहे हैं वे, क्या नहीं कर रहे हैं।
जब हम वहाँ गए नहीं, हमारा बेटा मौज मतलब यहाँ में आया ही नहीं, अंदर भी मैं ही कह रहा था, जब मैं इस स्टेडियम में यहाँ पे आया नहीं आपके चैनल में, तो कैसे कर पाओगे आप? वो बॉम्बे उस टाइम जब जो भी, हालांकि मुझे नहीं पता कि पार्टी क्या हो रही थी, हमने अखबारों के माध्यम से पढ़ा, उसने तो एक ही बात में कह दिया पापा जी I don't know, मुझे तो पता ही नहीं क्या चल रहा है, मैं जब हुई नहीं मौके पे, मुझे क्या है, कौन क्या लेना, कौन है कौन नहीं, मेरा यही काम है क्या मैं सपेरों से बात करूँगा मैं, या कैसी बातें मैंने बोला कुछ भाई पूछा है कि बेटा कहीं कभी, अरे बोला पापा जी मतलब ही नहीं है।
उस वक्त एक जब वो आपको बार बार ये स्टेटमेंट,
इसी चीज़ से निश्चिंत हो रहे हैं हम, और आज मैं निश्चिंत है कि कुछ नहीं है।
कि आपका बेटा बिल्कुल बेकसूर है,
मैं कह रहा लाखों लाख परसेंट है, लाखों लाख परसेंट इस मामले में बिल्कुल बेकसूर है। जहर बेच रहे हैं, अरे कोई दूसरा सुने तो ये कैसी बात है, कह रहे जहर से जीप से जहर डसवाता है, करवाओ ना कोई और भी डसवाओ ना।
मेरे बेटे का करा लो टेस्ट, ब्लड में तो निकलेगा। बिग बॉस में रहा है, बिना जहर के रह लिया इतने दिन, वो तो जहर ऐसा होता होगा ना कि भाई उसके तो आदत जैसे बता रहे हैं ऐसा करते हैं, हमने सुना है कि विदेशों में ऐसा करते हैं, ये करते हैं। देखो क्या लगाया है, सोचे तो कि जहर बेचता है, ये करता है, अब विदेशों से संबंध है। अरे भाई हम तो देसी आदमी हैं, इंडियन हैं हम, भारतीय हैं, सनातनी हैं हम, ठीक है जी। क्या क्या आरोप लगाए तभी तो फंसाया है, तभी तो फंसाया गया है कि इस तरह के वो लगाओ, कुछ सब कुछ एक स्क्रिप्ट लिखी गई है कि इस इस तरह की चीज़ें करो, ये, ये उनको पता था कि ये धाराएं लगेंगी और तब कुछ होगा, नहीं तो कहाँ की क्लिप आठ महीने मैं आपके पास आया हूँ, आप मेरे पास आए हो। जिम्मेवार राहुल फाजिलपुरा ने कह भी दिया है कि जी मेरे गाने में आया था वो, वो सारी चीज़ें मैंने हायर की थी, जो भी है वो जवाब दे। मेरे बेटे को निशाना बना दिया। तो चलो अगर कहीं राम है इस दुनिया में तो भला
पर जिस तरह से आप प्रशासन पे, न्यायपालिका पे भरोसा रखते हैं, तथ्यों के हिसाब से ही, तथ्यों के आधार पर ही एल्विश को लिया गया है कस्टडी में।
तो जी अब आप उन्हीं से पूछो ना कि क्या तथ्य है उनके पास, अभी तक तो सामने आया नहीं है कोई। ये तो ये पढ़ रहे हैं कि सूत्र बता रहे हैं कि उसने स्वीकार कर लिया, सूत्र बता रहे हैं, कोई स्वीकार करने का कोई क्लिप विलिप तो जारी कर होगा। वही है ना, सब चीज़ हवा में चल रही है, सब चीज़ें जी, सब हवा में।
अच्छा, पहले दिन जब जेल में आप उनसे मुलाकात करने गए, हाँ, क्या बात हुई, कुछ बोला उन्होंने, क्या खाया पिया, किस तरह का जेल के अंदर माहौल है, या आगे चलकर क्या कार्रवाई होगी, क्या उनसे सवाल पूछे जा रहे हैं पुलिस द्वारा, क्या
एक ही बार मिला मुझे, मैं तो परसों तो गए, कल ही गए। पुलिस से कोई नहीं पूछा जा रहा उनसे, पुलिस का तो वहाँ पे कोई पूछने का वो है ही नहीं कुछ भी। बस मैंने पूछा था भाई ठीक ठाक है तू, तो एक बेटा क्या कहेगा,
कितने देर मिलने मिलने का आपको समय मिला?
पाँच सात मिनट। हाँ, तो उसने वो भी समझता है पिता के दर्द को, उसने ये थोड़ा ये नहीं कहूँगा कि वो रोने लग गया, लेकिन ये है कि वो थोड़ा सा है कि भाई नींद नहीं आ रही है, जैसे कि भाई समझ नहीं आ रहा, ये लगा लो कि ये क्या हो गया। बोला भाई ठीक है अब पापा जी आगे का स्टेप लो, जो भी होना था वो तो हो ही गया है, बेल वगैरह देखो। मगर जी बेटा देख रहा हूँ मैं, जो बेस्ट होगा एक पिता कर सकता है वो करूँगा मैं, और उसी चीज़ के लिए हमने कर रहे हैं अपना वकीलों से वगैरह से बात, क्या होता है, भगवान करे सब कुछ ठीक हो जाए।
आप भी मैम उससे मिलने गई थी?
नहीं, मैं नहीं गई, मैं नहीं गई, नहीं मेरी मुलाकात नहीं हुई है।
अब घर में जो चहक रहती थी, जो आपका जान रहता था घर में हर वक्त आप लोगों के साथ, आ, किस तरह से आप लोग का दिनचर्या जा रहा है? बस यही आस है कि कब आपका बेटा आ जाए।
बिल्कुल।
ना नींद का पता है ना खाने पीने का पता है, सारे काम धंधे, मेरा स्कूल छूट रहा है, मैं अपने स्कूल जाता था डेली, सब खराब करने की कोशिश करती गई।
निर्णय हो जाएगा, कोर्ट से होगा, कुछ तो होगा।
भगवान के घर देर है, अंधेर नहीं है, यही है बस।
मीडिया वालों से यही प्रार्थना है जी बस, जो भी मीडिया वाले देख रहे हैं कि भाई प्लीज़ ये नेगेटिविटी इस तरह की, इस चीज़, इस तरह की चीज़ें तो ना फैलाएं बस, अच्छी ना बताएं, इस तरह की ना फैलाएं बस। और यही करने आए हम आपके पास।
चलिए, हमसे बात करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इस मुश्किल घड़ी में आप आए, आपने अपनी बात रखी यहाँ पर, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
आपका भी शुक्रिया जी जो आपने हमें अपनी बात रखने का मौका दिया। मैं एबीपी न्यूज़ का बहुत बड़ा आभारी हूँ कि जिसने हमें ये प्लेटफॉर्म दिया कि जिससे हम पूरे अपनी बात रख सके और आप लोगों ने सुनी अच्छी तरह। जो भी कर रहे हो आप, ब्रॉडकास्टिंग कर रहे हो, मुझे नहीं पता, लेकिन आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद है जी। मैं फिर कहूँगा कि जी हमने, हमने का मतलब पूरे तीनों हम, एक मदर भी है मेरी, एक मेरी बेटी है वो बाहर है, वो भी रो रही है कल से, क्योंकि आपको अपने घर का सारा पता है, बच्चे हैं छोटे, सबका सबका पता है। ऐसा नहीं हो सकता कि सौ के सौ परसेंट छुपा जाए कोई, ऐसा नहीं होता, कहीं ना कहीं मिल जाती है, किलो मिल जाता है। लेकिन इस बारे में मैं शर्मिंदा नहीं हूँ, हम, क्योंकि हमने किया ही नहीं कुछ। हमने मतलब मेरे बेटे ने या हमने इस, इस मामले में नज़रें नहीं झुकाऊंगा मैं, चाहे कुछ भी परिणाम हो। अगर उसको कुछ भी हो जाए ना तब भी सीना ऊपर ही रहेगा मेरा, क्योंकि किया ही नहीं उसने, वो शामिल ही नहीं है किसी में। अब झूठा तो देखो जी,
झूठ के पाँव नहीं होते, सब कुछ सच, झूठ के पाँव नहीं होते, सब कुछ सच सामने आएगा जल्द।
इसके क्या पता वो तो बड़े आदमी हैं, करने वाले कौन हैं, उनके साथ तो लड़ा, लड़ा थोड़ी जाएगा, लेकिन देखते हैं कानून लड़ाई, क्योंकि हम तो नीचे से आए, वो जन्मजात लैंडलॉर्ड होंगे या पॉलिटिकल होंगे, जिन्होंने भी किया कुछ ना कुछ तो ले रहे हैं ना वो, तभी तो उनको या तो डर लगा होगा कि भाई कल को ये कोई हमारा पॉलिटिकल, कई तरीके हो सकते हैं जी। इस बारे में मैं बाद में बताऊंगा कि हमारा कंप्यूटर तो नहीं आ गया, कोई चीज़ें होती है, कई चीज़ें इसमें पीछे बहुत से
Elvish के इलेक्शन लड़ने की भी बात आ रही थी, सॉन्ग्स वो लगातार कर रहा था, जल्दी हमें मूवी में दिखने वाला था।
भगवान ने चाहा तो सब कुछ ठीक होगा। इलेक्शन से तो दूर रखूँगा मैं। रही इलेक्शन की बात तो ये रही, ये लड़ लेगी इलेक्शन। अगर इलेक्शन में आना ज़रूरी है तो इनको लड़ा देंगे ना। अगर इन कामों के लिए इलेक्शन में आना तो ऐसे तो आएंगे नहीं कि भाई ये काम सुलझाने के लिए इलेक्शन में आएंगे हम, नहीं। ऐसे काम करते हैं जो लोग, ऐसे कोई तो राजनीति में आना ही नहीं चाहिए।